नमस्कार साथियों मैं हूँ महेश अहुजा स्वागत है आपका Competition Community के FTR 3.0 सीरीज में और इस FTR सीरीज में मैं भारत के इतिहास को डिल करने वाला हूँ FTR सीरीज में यह भारत के इतिहास का हमारा पहला वीडियो होगा और इस वीडियो में हम European Company के आगमत सहायत संधी और 1857 के विद्रों के प्रस्णों को हल करने वाले हैं आपको इस FTR सीरीज में भारत के इतिहास के कुल 11 वीडियो देखने को मिलेंगे जिसमें से 9 वीडियो प्राचीन, मध्य और आधुनिक इतिहास पर आधारित होंगे और concepts की गहराई में जाकर हम facts को बाहर निकालेंगे जो कि exam में उससे जाते हैं यहां पर मैं यह भी बताना चाहता हूँ कि same FTR series हमारे English Medium चैनल पर भी चल रही है So those experts who are preparing CGPSC in English Medium So it is a high time to subscribe our English Medium चैनल right now Without wasting time शुरुवात करते हैं FTR series में भारत के इतिहास की पहला प्रस्ण है भारत में पुर्टगाली गवर्नरों के बारे में निम्न कथनों पर विशार की दिये यह जो प्रस्ण है यह पुर्टगालियों से संबंदित है क्योंकि भारत में आने वाले पहले यूरोपी जो है वो पुर्टगाली थे इसलिए पहला प्रस्ट मेंने पुर्तगालियों से रखा है और यह प्रस्ट जो है यह पुर्तगालियों गवर्नरों के बारे में दिये गए कथन है तो देखे कथन आपको दिख रहे हैं 3, एक्जाम में जब कभी आपको कथन दिखे, तो सबसे पहले एक नजर आप यहाँ मार लिजेगा कि आपको सही कथन बताने हैं या गलत कथन बताने हैं. ये काम जो है compulsory है ये काम जो है must है और सबसे जरूरी काम है छाट लेना कि मुझे exam में जो कथन है सही कथनों को छाटना है या गलत कथनों को छाटना है ये काम कर लेने के बाद अब आपको कथन पे नजर मारनी चाहिए तो पहला दिख रहा है भारत में पुर्टगाले सक्ता का जो वास्तविक संस्थापक था वो था फ्रांसिसको दे अलमीडा पहला कथन फ्रांसिसको दे अलमीडा के बारे में दूसरा नीनो डी कुनहा के बारे में है बोला गया है कि ब्लू वाटर पॉलिसी के लिए जाना जाता है नीनो डी कुनहा और जिसका उद्देश था आपको गलित कत्रों को च्हाटा को ऑई सबसे पहले मैं आपकी मदद करता हुँ यह जो आपको दिख रहा है यूरोप में सब नियूरोपी भाइध में सबसे पहले जो पुर। अबहे से भाए सब यहां क्योंकि सब के सब यूरोप से आये थे इसे लिए आप कहते हो कि यूरोपिय कमपनियों का भारत में आगमन हुआ था यहां नजर डालने के बाद अब देखी मैं आपको जो चीज समझाना चाहता हूँ तो डिसकस मैं यह करना चाहता हूँ कि सबसे पहले आये थे पुर्तगाली पुर्तगाली के बाद आये थे डच डच के बाद आये थे ब्रिटिश ब्रिटिश के बाद आये है आपके डेन और डेन के बाद आये थे आपके फ्रांसाजी ये हमने देखा पुर्टगालियों के आने का क्रम तो मैं आपको पहले बता दू कि वैल नोन फैक्ट है कि पुर्टगाली का वास्को डिगामा जो है वो 1498 में आया था लेकिन इन पुर्टगालियों ने अपने कमपनी की स्थापना कब की थी तो वो आपका 1500 में की थी देखे अगर इस टॉपिक को ये चीज समझना यहाँ पर पहले जरूरी होगा कि ये कब आये थे और इनने कमपनी की स्थापना कब की थी यहाँ पर बता दू कि डच जो है डच 1595 में इनका भारत आगमन हुआ था लेकिन डचो ने अपनी कमपनी की स्थापना 1602 में की थी यहाँ पर ब्रिटिश जो है इनका भारत आगमन 1600 में हुआ था लेकिन ब्रिटिश कमपनी की स्थापना जो है वह 1600 में बोच चुकी थी यहां मैं इनके आने का करम बता रहा हूँ, यहां पर इनके कमपनी की स्थापना का करम बता रहा हूँ इधर उसके बार डेन जो है भारत 1616 में आये थे और इन्होंने अपने कमपनी की स्थापना भी 1616 में की थी और 1664 में आये थी फ्रेंज और कमपनी भी बनेगी 1664 में तो इधर आपको सिक्वेंज आने का करम दिख रहा है और इधर कमपनी के स्थापला का करम दिख रहा है यहां से प्रश्ण एक्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं अब यह समझोँ जो point में बताना चाहरा हूँ यह है अगर यहां नजर मारे तो कमपनी के स्थापला के करम की अगर बात करें तो ब्रिटिश का नंबर लग जाता है second लेकिन अगर भारत में आने की बात करें तो ब्रिटिश का नंबर लग जाता है तीन इस fact को यहाँ पर ध्यान से आप समझ लीजिएगा कि ब्रिटिश कमपनी की स्थापना डचों के पहले हुई थी क्योंकि ब्रिटिश की स्थापना 16-16 में हो रखी है और डचों की स्थापना 16-2 में हो रखी है तो आने के क्रम में ब्रिटिश का नंबर लगेगा 3 लेकिन कमपनी की स्थापना का अगर क्रम आएगा तो ब्रिटिश का नंबर लगने वाला है दो इस चीज को पकड़ने के बाद अब मैं आपको पुर्तगालियों के गवर्नरों के बारे में बताता हूँ देखेगा पुर्तगालियों ने भारत में अपने सामराज्य को स्थापित करने के लिए जो वन बाई वन गवर्नर भिजे थे उन में से तीन इंपॉर्टेंट गवर्नर दिख रहे पहला गवर्नर जो मैं आपको बता रहा हूँ यह रहेगा अल्मीडा यानि कि पुर्तगालियों का पहला गवर्नर अल्मीडा अल्मीडा के बाद आएगा अल्बुकर्क और अल्बुकर्क के बाद आएगा कुनह देखो न क्योंकि जो प्रस्ट में लिया हूँ न वो गवर्नरों से संबंदित है तो गवर्णरों के बारे में डिसकस कर रहा हूँ आप से और आने क क्रम और कमपनी की स्थापना का क्रम भी मैं आप से डिसकस कर चुका हूँ देखें, अलमीडा जैसे ही आया, तो अलमीडा 1505 में पुर्टगालियों का गवर्णर बन कर आया, तो आते ही हिंद महासागर पाता है कि भारत के हिंद महासागर में अरब व्यापारियों का पहले ही कंट्रोल है पूरी तरीके से हस्तशेप करके रखे हैं अरब व्यापारी भारत के हिंद महासागर को यह दिख रहा है पूरा का पूरा आपका हिंद महासागर है तो देखिए अगर यहाँ पर अपने competitors को beat करना है मतलब अरब विवापारियों को beat करना है तो Francisco de Almeida तो है हिंद महासागर को पूरा अपने प्रभुतों में करने की कोशिश करता है इनकी जो नौसेना रहती है यह अरब की नौसेना से तगड़ी रहती है और इसलिए पूरे छेतर पर अपना कबजा कायम कर लेता है Francisco de Almeida इसलिए नीती भी चला जाता है नीले पाने की नीती इसलिए आप इसको blue water policy के नाम से जानते हो यह नीती कुछ इस तरहे के से रहे गी कि यहाँ पर जाने के लिए तो मुगल बादशाह को भी permit लेने की आवशकता पड़ती थी हाला कि वह permit जो है वो free रहता था लेकिन फिर भी permit लेके ही गुजरना पड़ता था मुगल बादशाह को हिंद महासागर से तो इतना दबदबा कायम हो गया था Francisco de Almeida के समय पूर्टगालियों का हिंद महासागर पे इसलिए कहते हैं न कि ये जो हिंद महासागर था ये हिंद महासागर नहों के पूर्टगालियों का सागर तक कहलाने लगा था तो यह जो policy थी ये blue water policy थी और यह blue water policy लाने वाला और कोई नहीं था Francisco de Almeida याद रखेगा बहुत ही important है blue water policy लाने वाला था Francisco de Almeida आते ही सोचता है न कि क्या मैं कोठी बनाऊं क्या मैं कुछ छित्रों को अरजित करूं क्या जी तू सबसे पहले तो मेरे को control करना है जल पे ऐसा सोच रहा था Francisco de Almeida और किया भी control ना और इसलिए लाया था blue water policy बहुत बार पूछा है एक्जाम में ध्यान रखेगा अगली मैं बात करता हूँ अल्बुकर्क के बारे में नेक्स्ट गवर्नर अल्बुकर्क आया कब है आपका 1509 में 1509 में तो आया लेकिन आपको यहां से निकालना है 1510 इसने जो important काम किया ना वो 1510 में किया आते ही बिजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीता ना गोवा को जीता मतलब गोवा का अधिगरहन किया तो कब अधिगरहन किया वो आपका 1510 में अधिगरहन करेगा और 1510 से आपका 1961 1961 में जाके वही गोवा जो है वो आजाद होने वाला है देखी कितने लंबे समय तक गोवा जो है पुर्टगालियों के कबजे में रहने वाला है पहला अरजित छेत्र भी दिख रहा है ना गोवा इसी दिए प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है और एक्जाम में बहुत दफ़ा पूछा जाता है तो कौन गोवा को जीता तो याद रखना इसका श्रे जो है वो अल्बुकर्क हो जाता है साथ ही यहाँ भी ध्यान रखना विवाह की नीती भी चलाएगा यहाँ पर अपना दबदबा कायम करने के लिए अपनी जनसंख्या को बढ़ाने की जरूरत थी जनसंख्या को बढ़ाने के लिए भारत की महिलाओं से विवाह करने की नीती भारत की महिलाओं से पुर्टगालियों का विवाह करने की अल्बुकर्क तो अल्बुकर्क एक गोवा को जीता है दूसरा विभा की नीती चलाया तो इन दोनों गवर्नरों के काम को देखते हुए यह समझ में आता है कि पूरा का पूरा जल पे कबज़ा कर लिया था अल्मिडा लेकिन थल पे कबज़ा करने वाला कौन था तो करक को याद रखना विवहा के नेती हो जाए या फिर गोवा पर कबजा करना हो जाए मलक्का पर भी यही कबजा करेगा हर्मूज जैसे बड़े-बड़े बंदरगाहों पर भी कबजा करने वाला अलबुकर की रहेगा इसलिए याद रखना फूर्दगालियों का वास्तविक संसाफ़क भारत में कौन था तो वह था अलबुकर नीनोडी कुनहा की जब बारी आएगी तो याद रखना ये गोवा को हेटकौटर बनाएगा जो पंदरा सो दस में कबजा करे हो ना गोवा पर जो कबजा करा है आपका अलबुकर कर उसी गोवा को पंदरा सो तीस में करने की कोशिश करते हैं पहले ही बताया हूना नजर सबसे पहले होनी चाहिए कथनों पे तो सही नहीं आपको गलत कथनों को छाटना है तो आओ देखते हैं बोलता है कि वास्तविक संस्थापक जो है वो था फ्रांसिसको डी अलमीडा तो ये तो कलथी कथन हो गया क्योंक लेकिन साथ में उद्देश जो है वो बिल्कुल सही प्रतीत हो रहा है कि पूर्तगालियों को हिंद महासागर का स्वामी बनाना यह उद्देश कुनहा का नहीं था ये तो अलमीडा का उद्देश था उसके बाद जो तीसरा कसन देखोगी तो ये अल्भुकर्ग के बारे म अगला प्रश्ट जो मैं लेकर आया हूँ इसमें आपको दो सूची दिख रही है एक में दिख रहे हैं यूरोपियन्स और दूसरे में दिख रहा है उनके द्वारा स्थापित की गई कोठिया कहीं पर भी यह नहीं बोला है कि प्रथम कोठी है या दूसरी कोठी है सीधा आपको डिरेक्ट कोठीों के बारे में दे दिया है तो यह कोठीों को मिलाना है तो चलो सबसे पहले तो आने के क्रम पर चर्चा करते हैं पुर्टगालियों को पहले ही डिसकस कर चुके हैं तो पुर्टगाली बता चुका हूँ न पुर्टगाली के बाद डस डस के बाद अंग्रेज देन और उसके बाद आपके फ्रांसेजी तो पुर्टगाली जो है वो वासको डिगामा याद रखना 1498 में पहली बार और 1502 में दूसरी बार भारत आया था आने के बाद 1503 में अपनी पहली कोठी स्थाफित करेगा और वह कोठी होगी कोचीन में यानि कि पुर्टगालियों की पहली कोठी हमेशा याद रखना पुर आप देखो जरा इस मैप को इस मैप को आपको दिखाता हूँ तो जो लोग नीदर लेंड से आए थे उन लोगों को आप कहते हूँ डच जब यह आए नीदर लेंड से तो यह भी इस तरीके से केप आप गुड़ोग को फॉलो करते हुए पहुंचे लेकिन इनका टारगेट जो है वो इंडिया नहीं था इनका टारगेट जकारता था और यहांपर मसालों की द्रीप कर लिया और डचों का मुख्य सेंटर में सेंटर जो था वो और कोई नहीं चकारता था यह आपको मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इंडोनेशिया के बाद इनका अगला टार्गिट जो है वो भारत था और भारत जो था तो दिख रहा है ना आपको यह वैस्ट में जो तट यह दिख रहा है ना पहली कोठी बनाएंगे मसूली पत्नम तो याद रखना कि डचों की पहली कोठी जो है वेस्ट में थी क्योंकि जाहिर से बात है इंडोनेशिया से आ रहा है तो कोठी वेस्ट में ही बनेगी याद रखने के लिए कनेक्टिविटी बताने के लिए आप सो पांच में 1605 में डचों की पहली कोठी 1530 में पोचीन जो है वो पहली कोठी निकली पुर्तगालियों की इसके बाद जब बात करेंगे डेन की अगर डेन के बारे में चर्चा करें तो तमिल नाडू में 1620 में डेन का एक ही कोठी याद रखना ट्रंकुबर जो की तमिल इंग्लिश जो है इन दोनों की अगर पुछा जाए दोनों के बारे में ब्रिटिश और फ्रेंश तो पहला कोठी जो है वो आपको सूरत को ही लगाना होगा सूरत जो है एक ऐसा सेंटर था जो सरवाधिक लाबब प्रदान करने वाला सेंटर था और इंग्लिश हो गया या पहला target जो है वो सूरत ही रहता था और इसलिए पहला कोठी ना French और English का हमेशा याद रखना ये सूरत लगेगा सूरत वाला जो कोठी है ये English जो है 1608 में बनाने की शुरुवात करेंगे 1613 में बना के complete करेंगे तो सूरत जो है वो 1613 में पहला कोठी और French की अगर बात करें French की तो French 1664 में बनाएंगे सूरत वो तो याद रखना French बोला या English बोला दोनों के लिए पहला कोठी लगेगा सूरत तो इस प्रस्ट में option ए जो है वो एक correct option है अगले प्रस्ट पर आगे बढ़ते हैं और ये प्रस्ट दिख रहा है कि मुगल समराट के काल में English East India Company ने भारत में सर्व प्रथम जो कारखाना बनाया था वो किस मुगल समराट के काल में इस्थापित किया था पहला जो कारखाना था डिसकस कर चुके हैं 1608 में बनना शुरू हुआ 1613 में कंप्लीट हुआ यह कारखाना और कोई नहीं सूरत था बताना यह है कि उस समय मुगल समराट कौन था तो देखो समझने की बात करें तो सबसे पहले तो मुगल समराट का जो शासनकाल है ये आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए इस इमेज में मैंने शासनकाल दिखाए है कि दिल्ली के गद्धी पर जो बैठा है वो बैठा है अकबर और अकबर की मृत्यू होती है 1605 में इसलिए जहांगेर का टिन्यूर शुरू होगा आपका 1605 से 1627 उसके बाद याद रखना औरंग जेब वो 1658 से बैठा और चलेगा 1707 कर ये तीजे काफी इंपोर्टेंट हो जाती है उसको अगर आप पकड़ के चलोगे तो आपको इतिहास के बहुत सारे कंसिप्ट जो है वो क्लियर होते जाएंगे चलो यहाँ पर पर्टिकुलर बात करें तो दिल्ली की गद्दी दिख रही है अकबर के बाद जाहागीर और ब्रिटेंट में याद रखना पहले तो एलिजाबेट और एलिजाबेट की मृत्यू के बाद जो शासक है वो है जेम्स प्रथम एलिजाबेट की मृत्य हो गई जब जेम्स प्रथम आया तो ब्रिटिश यहां पहले से पहुँच चुके है व्याफार को बढ़ाने के लिए जेम्स प्रथम अपने दो दूत भेजता है मुगल बादशाह के दर्बार पहले दूत का नाम रहेगा कैप्टन होकिन्स और दूसरे दूत का नाम रहेगा टॉमस रो देखो कैप्टन होकिन्स जो है यह पहुचेगा 1608 के समय और टॉमस रो जो है यह पहुचेगा आपका 1616 के समय कैप्टन होकिन्स जब पहुचा तब जहागीर से मिलता है और जहागीर से सबसे पहले तो अनुमती मांगता है सूरत में कोठी खुलने का बता चुका हूँ कि सरवाधिक लाब वाला जो जगह है वो सूरत और नजरे जो है ने इनकी लेटर जहागीर के नहीं वो अकबर के नाम से क्योंकि पता नहीं रहता है ने इसको कि अकबर की मृत्य हो चुकी है कई बार एक्जाम में ये भी प्रशना आता है कि जो खत था वो किसके नाम का खत था तो खत याद रखना, वो अकबर के नाम का था, लेकिन किसके दर्बार में पहुचा, तो दर्बार में तो वो जहांगीर के दर्बार में पहुचा है। 1608 में सूरत में कोठी खुलने की फर्मिशन, लेकिन कोठी खुल नहीं पाएगी, 1613 में इस्टाबलिश होती है। इस्थाई तोर पे जो कारखाना है 1613 का सूरत में खुलेगा, याद रखना, और उसके बाद टेंप्रेरी 1611 आपका मसूली पटनम में, लेकिन परमानिंट जो है, वो 1616 में खुलेगा मसूली पटनम, तो दो बाते याद रखना, सूरत 1613 और मसूली पटनम आपका 1616 ये दोन मागीर के शासनकाल में स्टैबिश तो ये डिसकेशन करने के बाद, अब हमको इसका उत्तर मिल रहा है, कि किस मुगल समराट के शासनकाल में पहला कारखाना तो वो होगा आपका जहांगी, इस डिसकेशन के साथ, मैंने बहुत सारे ऐसे ऐसे फैक्स भी डिसकस किये हैं, ज पहली घटना, इस इंडिया कंपनी ने दक्षन में अपने पहले कारखाने की स्थापना जो है, वो मसूली पत्नम में की थी, ऐसा बोल रहा है, अभी हम डिसकस कर चुके हैं, कि एक तो सूरत और दूसरा मसूली पत्नम, तो दक्षन में साफ साफ अगर उसने साथ में लगा जो है, वो और कहां था तो वो सूरत में था, बिल्कुल सही बात है, और यह घटना जो है, यह 1613 की है, इसके बारे में भी हम डिसकस कर चुके हैं, कैप्टन होकिन्स मुंचा था, जहांगीर के दरबार, उसके बाद अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार के लिए औरंग जेब की बात आएगी, तो दिमाग में इक बात याद रखना, 1658 से 1707 रहेगा औरंग जेब, औरंग जेब जब गदी पर बैठा, तो इधर गदी पर बैठा, तो जजिया लगाया, गैर मुस्लिमों पर जजिया लगाने की बात पर, अंग्रेजों ने और औरंग जेब की भ जाके यह फरमान जारी करेगा बंगाल में व्यापार करने के लिए अंग्रेजों का, और यह फरमान जो है, यह 1667 में जारी करेगा, देखो 58 में बैठा है, 1667 में यह जो फरमान है वो जारी करेगा, तो यह घटना जो है 1667 की देख रही, फिर कमपनी को मदरास का जो की और दूसरी घटना याद रखना 1649, 1632 में गोल कुंडा का सुल्तान व्यापार करने का ओफर देता है अंग्रेजों को 1632 की आप हमारे बंदरगाहों को इस्तेमाल कीजिए, कुछ नॉमिनल अमाउंट को लेके, तो 1632 में गोल कुंडा, लेकिन 1649 में बात होती है मदरास क देखो क्यों बता रहा हूँ, चंद्रगिरी का राजा जो विजे नगर का एक प्रतिनिधी के तौर पे रहता है, आफर करता है अंग्रेजों को कि आप मेरे से मदरास को पटे में लेलो, एक नॉमिनल सा शुल्क रहता है वो शुल्क के मदरास को पटे पर दे देता है आद में जाकर ये मदरास को अपनी एक बड़ी प्रेसिडेंसी बनाने वाले है, तो मदरास यहाँ पर अंग्रेजों को मिल रहा है ना, इसलिए यह एक तरह का सुनहरा फर्मान है, और यह फर्मान जो है चंद्रगिरी के राजा से 1649 में मिलता है, 1649 की घटना देख रही है सिक्स्टीन ठर्टीन नाई, तो इस तरीके से हमने चारों ये मिंशन किये, तो अगर इसको सिक्वेंस में जमाएं, तो सबसे पहले दिख़ रहा है, नमबर 2 यानि की 1613 में सूरत, फिर दिख रहा है नमबर 1 यानि की 1616 में आपका मसूली पटनम, फिर दिख रहा है नमबर 4 यानि की आपका 1649 और फिर दिख रहा है नमबर 3 यानि की आपका 1667, so your option D is the correct option. चलिए अब अगला question देखते हैं, यहाँ पर बात हो रही है अन यूरोपी शक्तियों पर, अंग्रेजों की सफलता हुई अन यूरोपी शक्तियों पर इसकी क्या कारण है, तो देखो 5 कारण जो हैं वो हमको दिख रहे हैं, और इनमें से हमको बताना है कि कौन-कौन से सही कार सबसे पहले बात करते हैं व्यापारी कंपनियों की प्रकृति पर, तो अगर देखें इस्ट इंडिया कंपनी, तो इसमें board of directors से चलती थी, और इसकी जो directors हैं, जो shareholders है, annually elect होने वाली directors थी, तो यह कंपनी जो है, यह अलग प्रवित्ति की थी, जबकि अगर बात करें, फ्रा थी, तो इसलिए अलग प्रकृति होना भी इसके सर्वोचता का एक कारण माना जा सकता है, दूसरा नौसेना की श्रेष्ट था, अपने competitors यानि कि पुर्तगाली ने बीट किया था अरब को, क्योंकि पुर्तगालियों की नौसेना जो है, अरब से ज़्यादा अच्छी हो च सीख कर अंग्रेजों ने भी अपनी नौसेना को फ्रांस से और पुर्तगालियों से अधिक स्रेष्ट बना लिया था, तो नौसेना भी एक कारण हो सकती है इनकी स्रेष्ट था, यहाँ पुनर जागरन जो है, बृतेन में पुनर जागरन काफी पहले हो चुका था, और इस्थिर सरकार की बात हो रही है, फ्रेंच की अगर बात करें, तो 1768 में, 68 में फ्रेंच में भी वाइलेंट रिवालिशन हुआ था, एक करांती हुई थी जो वाइलेंट थी, और आपके डच और स्पेन अपने 80 साल के युद्ध में पहले ही बीजी हो चुके थे, लेकिन उनके कंपेर में बात करें, तो ब्रिटेन में एक इस्थिर सरकार थी और वह भी एक कारण बनता है, इसाई धर्म के प्रचार में कमरूची, कमरूची रखना, दच के तुलना में, पुर्तुगालियों के तुलना में, फ्रांसेसियों के तुलना में यह जो है, वो इसाई अभी एक कारण हो सकता है, इनकी सर्वचता का, एक्जाम में ऐसे प्रशन पूछे जा सकते हैं, काफी महत्पून प्रशन दिखाई दे रहा है, संभावना है, इस तरह के प्रशनों के पूछे जाने की, और हमने डिस्कस किये, कि यह जो पांचों कारण है, यह अंग्रेज सर्वचता के लिए मार्ग प्रशस्त किया था, यह तो बिल्कुल सही बात है, अब यह बताओ, कि प्लासी की लड़ाई के कौन-कौन से कारण थे, यानि कि फिर आपके सामने रख दिया है, कथन और इस बार कथनों की संख्या है, जैसे ही कथन देखोगे, चेक करना, कि मेर कासी के युद्ध के कारण कौन-कौन से थे, चलो, वन बाई वन इन चारों कत्रों को कारणों को डिसकस करते हैं, पहला कारण यह बोल रहा है कि कंपनी के अधिकारियों द्वारा निजी लाप के लिए दस्तक का दुरुपयोग किया जाता था, तो देखो दस्तक का मतलब ह बंगाल और दस्तक की कहाने को कुछ ऐसे समझोगे कि सन 1717 में मुगल शासक का नाम था फरुक शियर और इस फरुक शियर को जब बिमारी होती है, तब उस बिमारी के लिए एक दल जो है वो बंगाल से पहुंचता है मुगल बादशाह के पास और उसमें एक डॉक्टर का न नाम रहता है, नाम बता रहा हूँ, उसका नाम रहता है है हैमिल्टन, जब हैमिल्टन डॉक्टर इसकी बिमारी को दूर करता है, तो फरुक शियर भाई साब खुश होके 1717 में एक फर्मान जारी करते हैं कि आप बंगाल में बिना कोई कर दिये मुक्त में व्यापार कर सकत यह जो फर्मान है, इसी को दस्तक कहा गया, एक्चुली यह करमुक्त व्यापार करने का एक पर्मिट था, इसलिए इसका नाम जो पढ़ा आपका दस्तक, तो दस्तक जो है 1717 में जारी हुआ, जारी करने वाला था परुक्षियर, कौन सा डॉक्टर ठीक किया तो वो ठीक कि आपका हैमिल्टन, जो टीम आई थी मुगल दर्वार के पास, वो बंगाल से आई थी, तो उस समय बंगाल का सुबेदार था, नाम याद रखेगा मुर्शित कुली खां, योकि उस समय बंगाल सब्दंदर हुआ नहीं था, तो नवाब नहीं बोलेंगे, उस समय बंगाल का सुबेदार बोलेंगे, और यह सुबेदार था आपका मुर्शित कुली खां, दस्तक के बारे में ये बाते करने के बाद, अब हम समझते हैं कि किस तरीके से कंपनी जो है, वो दस्तक का दुरुपयो कर रही थी, देखो हो यह राथा, कि दस्तक जो है कंपनी को दिया गया अब धा एक्स्टरनल ट्रेट के लिए कि आप समुदर पार जाकर व्यापार करो, लेकिन ये लोग जो कंपनी है, वो इंटरनल ट्रेट के लिए दस्तक का इस्तेमाल कर रही है, पहली बात, दूसरी बात कंपनी के जो व्यापारी है, वो अपने परिसनल बेनिफिट के ये भी दस्तक का उप्योग कर रही है, पर एक्जंपल, मान लो अगर ये एक बेरियर है, और इस बेरियर से एक ब्रिटिश व्यापारी है, और एक भारती व्यापारी है, ये क्रॉस करना चाह रहे है, जब बात होती है ब्रिटिश व्यापारी की, तो जैसे ही अपने सावा के साथ barrier में पहुंचेगा दिखाएगा अपना permit यानि कि 10 तक तो इसको कोई भी चुंगी नहीं लगने वाला कोई भी टेक्स नहीं लगने वाला और इसका माल जो है इस व्यापारी से पास हो जाए जब आएगा भारती है जब इसको ले जाना होगा इस barrier को cross करना होगा तो for example माल लेजिए कि 30% इसको चुंगी देना पड़ेगा तो यह दिख रहा है ना 10 तक की उपयोगिता कि किस तरीके से 10 तक जो है इस्तेवाल करते थे British अब दुरुपयोग कैसे करेंगे तो यह offer दे रहे थे Indians को कि एक काम करो आप हमको 30% ना देके आप हमको 10% दे दो तो हम पास है उसी की फोटो कोपी बना के हम आपको दे देते हैं तो आपका सामान जो है वो यहाँ पर फ्री में चला जाएगा तो यह और कुछ नहीं इससे हो क्या रहा है इससे जो British अधिकारी है उनके जेव में तो पैसा जा रहा है देखो company नहीं company के अधिकारियों के जेव मे अभी क्यों हो रहा था तो यह निजी लाब के लिए दुरुपयों किया जा रहा था तो यह जो कथन है यह बिलकुल सही कथन है बात तो सही है और यहीं आगे चलके प्लासी के युद्ध का एक prominent reason भी बनने वाला है इसलिए प्लासी के युद्ध का एक इस्थाई कारण नि बंदूग तेनाज कर रहे हो safety point of view से उसको की किले बंदी कर दे रहे हो तो यह कहलाता है किले बंदी और बात करते हैं कलकत्ता की यह वो problem है जो अलिवर्दी खां के जमाने से चली आ रही है अलिवर्दी खां जब गद्धी पे था तो वह भी अंग्रेजों को समझा रहा थ था कि आप लोग मेरे यहां व्यापारी बनके आएगो आप यहां पर किले बंदी क्यों कर रहे हो आपकी सुरक्षा की जिम्मेदारी तो मेरी है आपकी सुरक्षा मैं करूंगा आपको इसके लिए अपने किलों की किले बंदी करने की जरूरत नहीं है ऐसा अलिवर्दी खा समझा रहा था न अंग्रेजों को लेकिन अंग्रेज नहीं माई अलिवर्दी खा जब अपने फेवरेट नाती को गद्डी पर बैठाया बंगाल का नवाब बनाया मतलब सिराजुद दौला सिराजुद दौला को भी नसीहत दिया कि देख बेटा मुल्क की रक्षा अब तेरे हाथों में है ये जो अंग्रेज है किसी भी तरह से इनको किलेबंदी करने की पर्मीशन मत देना इनको व्यापारी बनाये रतना है और अपने नाना के ही नक्षे कदम पर चलेगा सिराजुद दौला और किलेबंदी करने की नहीं पर्मिशन देगा और जब करेंगे भी न तो मना करेगा आपका सिराजुद दोला लेकिन अंग्रेज नहीं मानने वाले थे क्योंकि उस समय देखेगा ना प्लासी का युद्ध मतलब 1757 और 1756 में आपका सब्त वर्षी युद्ध ब्रिटेन में तो अंग्रेज अपने युद्ध की तैयारी कर रहे थे क्योंकि एक और यूरोपी शक्ति उस सवे एक्टिविट थी भारत में जो है आपकी फ्रांसीसि तो फ्रांसीसियों से डर तो था ही अंग्रेजों को और उस डर के लिए बीट करने के लिए अंग्रेज अपनी किलेबंदी लगातार करते जा रहे थे बंगाल के नवाब सिराजु तौला की एक नहीं सुन रहे थे और यही कलकत्ता की किले बंदी आगे चलकर अली नगर की संधी और आगे चलकर चंदरणगर की कोठी पर आकर्मण कत्कालिक कारण होगा चंदरणगर की कोठी पर आकर्मण करना प्लासी के युद्ध के एक prominent reason जो है वो नहीं दिखता है राजधानी का मुर्शिदाबाद से मुंगेर इस्थान तर रहेगी जब प्लासी का युद्ध हुआ तब सिराजुद दौला भी अटेक करने जब प्लासी के युद्ध पहुचा था तो मुर्शिदाबाद से ही नहीं क्या थी तो मुर्शिदाबाद ही यह जो घटना है इस्थानांतरन की घटना ये तो 1762 में हुई थी 1762 में हुई थी जब मीर जाफर के बाद मीर जाफर का दामाद यानि मीर कासिम को बंगाल का नवा बना तो अंग्रेजों के इंटर्फेर से बहुत परिशान हो चला तो मुर्शिदाबाद से खुधी साइड होके अपना राजधनी मुंगेर को बनाया था तो इस तरीके से यह घटना जो है 1760 की है और करने वाला कौन था तो आपका मीर कासिम था तो जाहिर से बात है इसका तो संबंद हो ही नहीं सकता है प्लासी के युद्ध से तो प्लास शासन से संबंदित है प्लासी का युद्ध 1757 बकसर का युद्ध 1764 और उसके बाद 1765 में एक संधी हुई थी जिसको आप इलहाबाद की संधी कहते हों और इलहाबाद की संधी के साथ रोबर्ट क्लाइब का कमबैक हुआ और रोबर्ट क्लाइब ने समझाता किया जिसके बंगाल में द्वैद शासन लागू हुआ 1765 में बात करते हैं द्वैद शासन की तो द्वैद शासन आया तो सही 1765 में लाने वाला होगा रोबर्ट क्लाइब और 1772 में यह जो द्वैद शासन ने खतन करने वाला होगा वारन हैस्टिंग्स द्वैद शासन कहां लागू हु होता ये था कि बंगाल में दो function होते थे एक function को आप कहते थे दिवानी function और दूसरे function को बंगाल में आप कहते थे निजामत function दिवानी function का मतलब है जो पूरा का पूरा revenue कलेक्ट करने वाली जो बात होगी मतलब राजस को संग्रा करने वाली बात होगी वो function आपका कहलाता था दिवानी मतलब economic पैसे से संबंधित मामला है ठीक है ना और इसको काम जो करता था ना उस काम को मतलब उस post को आप कहते थे दिवार इधर जब निजामत की बात आ रही है तो सीधा सीधा बात समझो प्रशासनिक कारियों की बात आ रही है चांती सुरक्षा न्याइक कार ऐसे स संबंधित मतलब प्रशासनिक कारवा सडख बनवाना हो गया पुल बनवाना हो गया जो भी ग्रोथ वाला हो गया मेले लगवाना हो गया सांस्कृतिक कारेकरमों का आयोजन हो गया मतलब जो काम थे ना administration को maintain करने वाले वो काम थे आपकी निजामत और जो post इसके लिए अप जिसा तीनों जगह की दिवानी राइट्स कंपणी ने अपने हाथ में रखा था मतलब यह था कि पैसा जो है राजस जो है वो सीधा इस्ट इंडिया कंपणी के पास आना चाहिए यानि कि power है कोई responsibility नहीं है क्योंकि कारे करने की जिम्मेदारी जो है वो किसके पास है तो व किसके आगई आपकी नवाब के आगई power without responsibility यह अंग्रेजों का था और no power only responsibility यह दिख रहा है किसका था नवाब का था तो यह जो सिस्टम था ना आपका यह कहलाता था आपका बंगाल में द्वैशासन बंगाल पूरी तरीके से कमजोर होता गया और जब अकाल पड़ा तब company ने वित और प्रांथ का प्रशासन को नियंतरित किया अभी पता चुका हूं input हम लेंगे input तो हम लेंगे लेकिन प्रांथ का जो प्रशासन है वो कुन देखेगा नवाब देखेगा तो किसी एंगल से सही नहीं है यह वाला कथन आपका input हमारा होगा output नवाब का होगा प् इसका आपका अंग्रेजों पे तो यह कथन किसी एंगल से गलत नहीं हो सकता वैद शासन से सम्मधित सारे facts मैंने आपको समझा दिये हैं और इन दोनों कथनों के साथ आपने इसके concepts को भी अच्छी तरीके से समझ गया होगा पूछा है कुन सा कथन सही है तो जो सही खतन है वो खाली दूसर अठारा सो संतावन का विद्रों जोडों पर विचार करना है एक तरफ सेंटर दे दिया गया है दूसरे तरफ आपको उनके लीडर्स दे दिया गया है और पूछा है कि संतावन के विद्रों के दौरान नेता तथा उनके छित्रों में संबंद का मिलान किय गया है बताया हूँ न जैसे ही देखना है तो सबसे पहले छाटना है सही पूछा है कि सही नहीं है पूछा है यहां पर ध्यान देना सबसे पहले तो बोला तो लगाना ही चलो अब सही नहीं है पूछ रहा है मतलब जो मैच किया है उसमें कौन सा सही नहीं उसको बताना है तो बात करते हैं शुरुआत करते हैं लखनु से लखनु मतलब आपका अवद अवद मतलब आपके नवाब है वाजित अलिश शाह नवाब है तो बेगम भी होगी बेगम है आपका बेगम हजरत महल और बेगम है नवाब है तो यहां पर उत्रा दिकारी होगा बिर्जिस कादिर विर्जिस कादिर नाम का इनका उत्रादिकारी होगा। अवद लगनों की बात करें तो अंग्रेजों का एक वफादार दोस्त है। 1764 में बकसर के युद्ध में सपोर्ट करने के बाद, 1765 में इलहाबाद की संदी होने के बाद, सो सालो तक अंग्रेजों का वफादार दोस्त, अच्छी तरीके से वफादारी तक दोस्ता न निभाएगा। लेकिन पाता ये है कि 1801 में साहयक संदी से साइन करवाएंगी, इसका आपका अवद का। 1801 में साहयक संदी से साइन और 1801 के बाद याद रखना, 1856 में डलहौजी की हड़क निथी, अरे दोनों इसका शिकार किये न, वेलेजली की साहयक संदी में भी अवद का शिकार हुआ, और डलहौजी की हड़क निथी में भी अवद का शिकार हुआ, एक शिकार 1801 और दूसरा शिकार 1856, अपन ये दोनों ही दर्दनाग हाथ से जो है अवद के साथ हुए है जबकि सो सालों का दोस्ताना जो है बड़ा वफादार साथी था अवद को तो हडपे कैसे है ये सुनना नियम था कि तुम्हारा जो है दत्तक पुत्र नहीं होना चाहिए गोद लेना भी निशेत था ये थ शासन ठीक तरीके से नहीं चल रहा है ब्रस का चार हो रहा है इसलिए आपका शासन जो है वो सही नहीं है हमारा यानि अंग्रेजों का प्रिशासन जो है वो जादा सही है पुशासन का आरोप लगाएंगे 1856 में अवद को हड़ नहीं बेगम नराज होना तो जायस था कलकत सा कलकता निर्वासित कर दिया हमारे नवाफ सहब को और बेगम का नराज होना जायर था और बेगम अब विगुल बजाना चाहती थी विद्रों का और विद्रों होगा 1857 जो इससी शिरुवात होती है 10 मई 1857 से मेरट से इसकी शिरुवात होती है और जब यह विद्रों पित्रित्व करने वाली होंगी बेगम हजरत मेहल। तो लगनों का ओक्षन जो है बेगम हजरत मेहल के साथ जुड़ता है, खान बहातदुर के साथ नहीं जुड़ता है। कानपूर की अगर बात करें तो कानपूर में जब आओगे तो यहाँ पर पिक्चर में आते हैं नाना सहब जो की पेश्वा बाजी राव सेकेंड के दगतक पुत्र थे गोध लिया था धोंदू पंत नाम के शक्स को जिनको आप नाना सहब के नाम से जानते को जब पेंशन ब अले बड़े थे आपके नाना सहाब कानपूर के बिठूर बहुत दूर भेज दिया था ताकि कहीं को संगटित होकर कमबैक न कर सकें आपके पेश्वा बाजी राव सेकिंड नाना सहाब का बिठूर में ही पालन पशन होगा इसलिए कानपूर में विद्रों करेंगे आपक कर दिया अपने मंत्री अजिमूलला खा को भी बेजे हैं बृटेन कि समझाओ महारानी विक्टूरिया को कि मेरे को पेंशन दे लेकिन महारानी विक्टूरिया का भी जवाब पॉजिटिव नहीं होता है ठान लेते हैं नाना सहाब की मैं विद्रों का जन्म लूँगा और क महिलाओं को बैठाकर कुछ अंग्रेजों को मिटाकर ये कही भेज रहे थे तब वहाँ पर एक घाट में एक घटना हो जाती है जो इनके चरिक्तर पर दाग की तरह देखा जाता है नाना सभांद में दाग की तरह अंग्रेज कहते हैं यह घटना जो है काफी महत्मूर्ण है तो नाना सहाब से समंदित है मेरे को कमिन करके बताना उस घटना का नाम क्या, और अगर नहीं तो सर्ज करके देखना कि उस घटना का नाम क्या था, एक important प्रशन यहां पर वंड़ा, बरेली की बात करें, तो देखो कानपूर में नाना सहाब जो है connection जो है, वह बिल्कुल right है यहां पर कुछ भी गलत नहीं है बरेली की बात करें तो बरेली में बेगम हजरत महल कैसे हो सकती है क्योंकि बरेली बेगम हजरत महल का संबंद किस्से है आपका लखनों से है यानि कि ये भी आपका गलत हो जाता है बरेली में जो नित्रतु थे उनका नाम था बक्त खां और बक्त खां को ही आप खान बहादुर खां के नाम से जानते हो बरेली का कनेक्शन जो है खान बहादुर खां से दाथ होगा और वही बरेली से 1857 के सिपाहियों के साथ वो दिल् हम बात करेंगे रग्तिफा के बारे लिडर्शिप था मौलवी अहमदुल्ला इन्होंने इनके बारे में याद रखना कि जिहाद के नाम पर इन्होंने लोगों को एकत्रित किया था और इतना परेशान कर दिया था इन्होंने अंग्रेजों को कि 50,000 रुपे का इनाम भी पर ध्यान देना बहुत जरूरी है सही नहीं है पूछा है तो एक तो सही नहीं है पहला और दूसरा सही नहीं है तीसरा यानिकी आपका वन एंड थी अग्ला प्रस्ति पर विचार करो 57 के विद्रों के बारे में निम्द कत्रों पर आपको विचार करना जैसी कथन दिखे वैसे ही छाटना सही कथनों पर आपको दिखना है तो पहला कथन है बादूर शाह को विद्रों के नित्रित्व के शिंखला में सबसे कमजोर कड़ी माना जाता था कोई भी बता देगा हम सब जानते हैं कि जो बादूर शाह जफर थे वो एक बुजग वेक्ती थे एक बादूर शाह जफर की और बाद में तभी जे अठारत संतावन के विद्रों के समय भारत का समराट बना दिया जाता है बादूर शाह जफर को तो एक कमजोर कड़ी था यह हम अच्छी तरीके से समझ सकते हैं तो ये ऑप्शन तो करेक्ट है विद्रों का व्यापन प्रिश आप कैसे कह सकते हो कि वो किसी धार्मिक पहचान से प्रभावित था ये किसी भी धार्मिक पहचान से प्रभावित नहीं था इनका जो दृष्टिपोन है वो धार्मिक नहीं था इसलिए ये भी एक करेक्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है सामन इन्यागरिक विद्रों में नहीं हुए थे अवद से रिलेट करता हूं इसको अवद मतलब अभी पता चुका हूं ना 1765 से दोस्ताना शुरू हुआ ठीक है 1801 में वैधिली ने इसको अपना शिकार बनाया सहयक संदी 1856 में डलहोजी ने इसको अपना शिकार बनाया मतलब कौन सा नहीं थी आपका हलप नहीं थी और इसी में द्यान रतना अवद से ही मैक्जिमम सिपाही जो है वो ब्रिटिश की सेना में शामिए चाहे आप कृशक हो गए मजदूर हो गए दस्तकार हो गए कोई भी वर्ग क्यों न हो जाए सभी के सभी नाराज हो गए जब उनके एंपायर के साथ उनके अवद के साथ ऐसा काम किया गया था तो सभी के सभी का नाराज होना लाजमित और नाराज हुए तो वो अपने आप तो वो इस विद्रों में शामिल हुए इसका मतलब साफ है कि इस विद्रों में जो नागरिक है नागरिक वो भी शामिल हुए थे ऐसा नहीं है कि वो शामिल नहीं हुए थे यह जो सेंटेंस है वो एक गलत सेंटेंस है, और यह जो तीसरा सेंटेंस है, यह आपका अवद से बिलोंग करता है, अवद में जो विद्रो हुआ, लखनो में जो विद्रो हुआ, उसके नित्रत करता भी डिस्कस कर चुके हैं, बेगम हजरत महल, नवाप था वाजित अली शाह, तो इस तरीके स को मैं यहाँ पर लाना समझ रहा था जरूरी, इंडियन वार अफ इंडिपेंडेंस 1857 नावक कुस्तक के लेखक कौन है, इस कुस्तक के लेखक है बीडी सावरकर, देखें बीडी सावरकर का संबंद जो है, वो महराष्ट से, और महराष्ट का मतलब है 1899 में, बीडी सावर में, वही मित्र मिला जो है, 1904 में आपका अभिनव भारत नाम की संस्था महराष्ट में बनाएंगे वीडी सावरकर, इतना काम करने के बाद, देखो, अभिनव भारत 1904, इतना काम करने के बाद वीडी सावरकर गए लंदन, क्योंकि पढ़ाई के लिए इनको अच्छी खा पर एक किताब लिग दी, जिस किताब को कहते हैं, इंडियन वार अफ इंडिपेंडेंस, 1857, ये एक ऐसी किताब थी, जिसमें इनों ने इस विड्रो को प्रतंतरता संग्राम का दर्जा दिया था, अभी तक तो सारे के सारे व्राइटर जो है, विड्रो विड्रो ही कहते थ लेकिन इनों ने इस विड्रो को स्वतंतरता संग्राम कहा था, वो भी प्रतंतरता संग्राम, यही कारण है कि बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है ये कुश्चन, और इस बुक पर अंग्रेजू ने प्रतिबंद भी लगा दिया था, क्योंकि यह बुक दो है संतावन के वि बदलाव किये गए, देखे, प्रस्ट जो है, क्या बदलाव किये गए, जाहिर सी बात है, अंग्रेजों को विद्रो का दबन कर चुके थे, अब दबन के बाद इनोंने अपनी क्या तैयारी की, इस पर उठाया गया प्रस्ट ने, काफी महत्पुन है, प्रस्ट ऐसा अगे बनने से पहले मैंने हमेशा बताया है, जहां कथन है, वहाँ चेक करो, सही की गलत, सही विकल्पों को आपको बताना है, क्या बोल रहा है, भारती और यूरोपी लोगों के अनुपात में समान रूप से विद्धी की, पहले अनुपात क्या था, और बाद में अनुप अनुपात को बदलना होगा, तो जैसे बंगाल वाला रीजन हो गया, इस रीजन में जो ज़्यादा सेंसिटिव रीजन था, वहाँ पर इन्हों ने इस अनुपात को टू इस्टू बन अनुपात कर दिया था, मतलब दो भारतियों के पीछे, एक अंग्रेज की न्यूपती एक अंग्रेज सैनिक की न्यूपती हो, लेकिन वहीं अगर दूसरा रीजन ये बंगाल के लिए था, और बंगाल के बाद अगर आप मदरास की बात कर लो, बंबे की बात कर दो, अलग-अलग है न हो इस्ट हो गया, साउथ हो गया, यहाँ पर इन्हों ने रखा था, पाइ समान रूप से प्रिदी की गई, तो नहीं, समान रूप से प्रिदी नहीं की गई, यह गलत बात, सैनिकों के बीच में जाती के प्रती वफादारी को प्रत्साहित किया गया, हाँ, यहाँ पर जाती हो गया, यहाँ पर कमिनल चीजों को जादा प्रत्साहित किया गया, और को जो है वो mix रखा गया अलग-अलग जातियों की लोगों को mix कए गया ताकि कल को अगर फिर से वही situation आ जाए तो वापस विद्रों जो है ना खड़ा हो जाए इसलिए उन्होंने यहाँ पर जाती की प्रती वफादारी को याद रखना प्रुचाहिद किया है यह कथन जो है बिलकुल सही है लोगों के sentiments जो है वो फिर से उजागर ना हो जाए इसलिए जाती के प्रती वफादारी को उन्होंने प्रुचाहिद किया था मार्शल और गैर मार्शल वर्ग की अबधारना शुरू की थी यह इनका बहुत बड़ा decision था और बहुत important बहुत जादा समझदा बारी वाला decision भी था देखो क्या हुआ था दो चीज़ें इन्होंने बनाई थी एक था मार्शल कैटेगरी और एक जो रिजन उन्होंने बनाया था वो था नौन मार्शल कैटेगरी का मतलब है कि यहां से जादा नियुक्ती नहीं कि जाएगी लार्ज अमांट में सोल्जर् पूरा का पूरा एक्टिव था हमको मालूम है 1857 की क्रांती जो है उसकी जो आग है पूरे Central इंडिया में पहले थी चाहे अवद हो गया चाहे बिहार हो गया तो अवद बिहार और Central इंडिया जो रीजन थे वो सब नौन मार्शल भूशित किये गए थे जिसमें से जादा अ सप्रेश करने में साथ दिया जैसे की अगर आप बात करो शिक की अगर आप बात करो गोर्खा की अगर आप बात करो पठांज की इन्होंने विद्रों को सप्रेश करने में साथ दिया था इसलिए इनको Marshall category में रखा गया था और Marshall category का मतलब है कि Large number of soldiers जो है वो अब यहीं से recruit रूट किये जाने थे तो जाहिर सी बात है यह स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि मार्शल और ग्यार मार्शल वर्ग की अब धारणा की शिरुवात कोई संतावन के बात की भारती सेनका इस्तिमाल अकेले भारत की रक्षा के लिए किया जाने लगा तो नहीं यह कतन बिल्कुल गलत है उसका इस्तिमाल अकेले भारत के लिए नहीं किया जाने लगा था तो क्या बताना है? सही विकल्पों को बताना है तो आपका उत्तर हो जाएगा तो इसी के साथ हमने discuss किये कुछ concepts और concepts के साथ हमने facts भी आपके सामने ला कर रखे हैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस revision से फायदा हुआ होगा मिलते हैं अगले class में जिसमें मैं और भी कुछ important topics और questions लेकर आऊगा Thank you, चाहिए